नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWZ WORLD INDIA, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण।
और आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। कोरोना कोरोना एक ऐसी बीमारी जिससे पूरे भारत ही नहीं देश दुनिया भर में लोग जो हैं वो वाकिफ हैं। कोरोना ने पिछले साल ऐसा कहर बरपाया कि भारत सहित अन्य देशों ने लॉकडाउन लगा दिया। स्थिति ऐसे हो गई कि पूरा कंप्लीट लॉकडाउन लगा और जो चीज़ें जहां थी जस की तस रह गई और सब कुछ बंद हो गया। और होना भी था क्योंकि कोरोना एक ऐसी बीमारी है जिसने अपनी जद में कई लोगों को ले लिया, कई हजार लाखों लोगों की जो है वो भारत में ही मौत हो गई है। और हालात ये थे पिछले साल जब लॉकडाउन लगा तो एक दिन में कोरोना के लाखों की संख्या में जो है केस लगातार सामने आते थे। हालांकि कंप्लीट लॉकडाउन के बाद स्थिति थोड़ी सामान्य हुई, धीरे धीरे लॉकडाउन जो है वो खुलना शुरू हुआ, चरणबद्ध तरीके से चीजें जो हैं वो खोली जाने लगी, लेकिन कोरोना का खतरा ना तब कम हुआ था और ना अब कम हुआ है। हालांकि अब भारत में सामान्य हालात जो हैं वो हो गए हैं और स्थिति जो है वो पहले से बेहतर है। आज अगर पिछले 24 घंटे की बात करें तो कोरोना के 9121 नए मामले सामने आए हैं और जबकि इक्यासी लोगों की जान गई है। हालांकि इससे पहले पिछले साल एक समय ऐसा था जब एक दिन में हजारों लोगों की मौत हो रही थी। जो है कोरोना के मामले अब कम हो गए हैं, लेकिन लोगों में जो लापरवाही है वो बढ़ गई है। लोग लापरवाही बरतते ही जा रहे हैं। और अब भारत में हालांकि इससे पहले यूके के नए स्ट्रेन की एंट्री हुई थी, जिसके बाद सरकार ने एक बार फिर से एयरलाइंस पर, प्लेन पर बाहर यूके जो जाने वाले प्लेन्स थे उन पर रोक लगा दी थी। इसके बाद अब आज जो अपडेट है साउथ अफ्रीका और ब्राजील के नए स्ट्रेन की भारत में एक बार फिर से एंट्री हो चुकी है। हालांकि जो वहां से यात्री आए थे उन सभी को क्वारंटीन कर दिया गया है पूरी तरह से और कोई भी उनके संपर्क में नहीं है। लेकिन काजोल, जिस तरह से देखा जाए अब चीजें जो हैं वो सामान्य हो रही हैं, लॉकडाउन जो है वो खुल चुका है।
हम्म
कहीं भी अगर हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बात करें, पब्लिक प्लेसेस की बात करें, सब धीरे धीरे खुल गई हैं।
जी
लेकिन अब भी अगर हम देखें तो लापरवाही का लोग हम जो हैं बरत रहे हैं, लापरवाही हमें नहीं बरतनी चाहिए।
बिल्कुल पारुल, और लापरवाही ही है। अगर लापरवाही ना होती तो बेंगलुरु में एक ही सोसाइटी में, एक ही अपार्टमेंट में 103 से ज्यादा लोग Corona Positive नहीं पाए जाते। जी हाँ, हम खुलकर पार्टियां कर रहे हैं, खुलकर हम शादियों में जा रहे हैं, क्योंकि पहले 50 लोग ही जा सकते थे, लेकिन धीरे-धीरे सरकार ने इसमें राहत दी। तो अब अगर लोकेलिटी की हम बात करें तो लोकल एरियाज में अब 200, 300, 400 जितना मन चाहे उतने मेहमान शादियों में जा रहे हैं। तो ऐसे में कोरोना का खतरा पारुल और ज्यादा बढ़ रहा है और इसका एग्जाम्पल है बेंगलुरु। बेंगलुरु में ऐसे मामले सामने आए, यानी ये कहा जा सकता है कि कोरोना का वहां पर विस्फोट हुआ है।
बिल्कुल।
जिस तरह से अभी आप बात करी थी नए स्ट्रेन की जो कि ब्राजील और साउथ अफ्रीका से आया है। जी हाँ, इससे पहले ब्रिटेन से नया स्ट्रेन आया था जब हमने जो फ्लाइट्स ब्रिटेन से भारत की ओर आ रही थी उन पर हमने रोक लगा दी थी और जो लोग ब्रिटेन से हाल ही में आए थे उनके भी हमने जांच की थी और एक लिस्ट पूरी तैयार की थी। लेकिन कोरोना तब भी नहीं थमा था, कोरोना अब भी नहीं थमा है। ज़रूरत है हमें और ज़्यादा सजग होने की। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब भी मन की बात करते हैं, जब भी संबोधित करते हैं लोगों को, ज़रूर कहते हैं कि भले ही कोरोना चला गया हो, कोरोना के मामले बहुत कम आ रहे हो, लेकिन बचाव बेहद ज़रूरी है, सुरक्षा बेहद ज़रूरी है, सुरक्षा हम रखेंगे। और अभी नहीं पता पारुल कि कोरोना, क्योंकि जब तक आखिरी केस है तब तक ये मान लेना कि कोरोना खत्म हो गया है, ये बेवकूफ़ी होगी। इस तरह से हम नहीं सोच सकते। हमें सजग होने की ज़रूरत है, हमें और ज़्यादा जिम्मेदार होने की ज़रूरत है, क्योंकि हम देश के नागरिक हैं और हम जिम्मेदार होंगे तो देश भी अपनी अर्थव्यवस्था भी अच्छे से आगे बढ़ा पाएगा। जीवन जो है वो पटरी से वाकई उतर गया था, लेकिन अब धीरे धीरे लौट रहा है, उस पर भी हम आराम से काम कर सकते हैं। इसलिए ज़रूरत है कि हम जागरूक रहें पूरी तरीके से। जिस तरह की चीज़ें हम कर रहे हैं उसे ना करें। अगर आप पब्लिक कन्वेंस का भी इस्तेमाल करें, आप करिए, लेकिन मास्क ज़रूर लगाइए, अपने हाथों को सैनिटाइज करते रहिए। और अगर आप शादी ब्याह भी कर रहे हैं और लोगों को बुलाना चाहते हैं तो दिल खोल के बुलाइए, लेकिन अरेंजमेंट उस तरीके से आपको करने होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल काजोल, और नए स्ट्रेन की अगर यहाँ पे बात करें तो देखिए एक स्टडी में कहा गया था कि कोरोना के 3000 स्ट्रेन है।
हम्म
हालांकि अभी हम सिर्फ तीन और चार स्ट्रेन से रूबरू हुए हैं।
बिल्कुल।
एक यूके से आया, अब साउथ अफ्रीका और ब्राजील से स्ट्रेन आया, तो चार स्ट्रेन ही अभी तक जो है वो सामने आ चुके हैं।
हम्म
लेकिन हमें लापरवाही नहीं बरतनी है, क्योंकि हमें नहीं पता कि अगर हमारे सामने वाला इंसान कहाँ से ट्रैवल करके आया है, उसके अंदर कोरोना के लक्षण है या नहीं है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आपको खांसी जुकाम है या फिर फीवर है तभी आपके कोरोना होगा। असिम्टोमेटिक कोरोना भी लोगों में पाया गया और ज़्यादातर केसेस ऐसे ही सामने आए थे पहले भी और अब भी कि जो लोग हैं वो असिम्टोमेटिक हैं, उनमें कोई भी कोरोना के लक्षण नहीं है।
हम्म
तो देखिए लापरवाही जो है वो नहीं बरतनी चाहिए, क्योंकि अगर देखा जाए सरकार ने जब कंप्लीट लॉकडाउन लगाया था, पब्लिक कन्वेंस जो है वो बंद हो गया था, मेट्रो जो है वो बंद हो गई थी पूरी तरह तरी से। उसके बाद जब धीरे धीरे चीज़ें खोली गई, मेट्रो खोली गई, पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोला गया, तो सरकार ने गाइडलाइन जारी की थी। हालांकि मेट्रो में तो अब भी कहा गया है कि एक सीट छोड़कर ही बैठा ना होगा यात्रियों को और मास्क अनिवार्य है। लेकिन अगर हम मेट्रो की ही बात करें तो अब जो है मेट्रो के हालात तो ये हो गए हैं काजोल के पहले जैसे कोरोना से पहले हालात थे, मेट्रो में भीड़ चलती थी, उसी तरह से लोग अब भी जो है लोगों के अंदर डर ही नहीं है कोरोना का।
हम्म बिल्कुल।
एक तरह अगर हम जनरल कोच में जाएं मेट्रो में तो पूरी उसी तरह से भीड़ दिखती है जनरल कोच में जैसे पहले दिखती थी।
हम्म
और अगर पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बस वगैरह या ऑटो की बात कर ली जाए तो बस में पहले सरकार ने गाइडलाइंस जारी की थी कि सिर्फ एक बस में बीस यात्रियों को ही बैठाने की इजाजत है। लेकिन अब देखिए ये सब गाइडलाइंस जो है कोई फॉलो नहीं कर रहा, ना कोई यात्री फॉलो करता है और ना ही बस वाले। लोगों को सिर्फ जल्दी इतनी है कि वो बस में भर जाते हैं, यात्री जो है बस पूरी भर जाती है यात्रियों से।
बिल्कुल पारुल, और इसके पीछे भी एक वजह हम कह सकते हैं, क्योंकि लोगों ने लॉकडाउन जैसी हालत देखी है।
और बिल्कुल
लॉकडाउन का मतलब ज़िंदगी का थम जाना। उस वक्त ज़िंदगी बिल्कुल थम गई थी, किसी तरह की कोई प्रोडक्टिविटी नहीं हो रही थी, आर्थिक तंगी से लोग जूझ रहे थे, जिनके पास पहले का पैसा सेव था उन्होंने इस्तेमाल कर लिया। तो लोग अब लोगों को वापस पटरी पर लौटने के लिए मिल रहा है। तो लोग सोच रहे हैं कि हम अपनी ज़िंदगी में जो हमने आ, कमाया था, जो हमने बचाया था, वो हमने लॉकडाउन में ख़त्म कर लिया, हम दोबारा से उस स्टेज पर आएँ ताकि हम अपने परिवार का भरण पोषण कर सकें। लेकिन पारुल, अभी जो मामले हैं, जिस तरह से अभी कुछ देर पहले ही आपने जिक्र किया कि हज़ारों की संख्या में रोजाना केस मिल रहे हैं, इससे पहले लाखों की संख्या में मिल रहे थे और हजारों की संख्या में लोगों की रोजाना मौत हो रही थी।
बिल्कुल।
आंकड़ा बेहद कम हो गया है, लेकिन पारुल, मामले आज भी सामने आ रहे हैं, नए स्ट्रेन अभी भी आ रहा है। हमें बहुत ज़्यादा जागरूक रहने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा अलर्ट रहने की ज़रूरत है। हम कहीं भी भीड़ भाड़ वाली जगह पर जा रहे हैं, हमें मास्क लगाना होगा, हाथों को सैनिटाइज करना होगा, दूसरों को भी हमें समझाना होगा। देखिए, हमें लड़ना नहीं है किसी से, हमें सिर्फ समझाना है कि इससे आपको कैसे अपना बचाव करना है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
और इसी बीच सोशल मीडिया पे तमाम चीज़ें जो हैं वो सामने आई थी, क्योंकि देखिए लोकतांत्रिक देश है तो लोगों के खुले विचार हैं, सोशल मीडिया ऐसा प्लेटफॉर्म है कि हर कोई अपनी बात रख सकता है। कुछ लोगों का ये कहना है कि आ, तमाम मुद्दे आ गए हैं, चाहे वो किसानों का मुद्दा हो, चाहे वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर का मुद्दा हो, ऐसे मुद्दों पर कोरोना का जो मुद्दा है वो कहीं ना कहीं खो गया है। इसी वजह से लोग लापरवाह हो रहे हैं और सरकार भी अब इस पर इतना ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं, ऐसा सोशल मीडिया पर तमाम लोग पूछ रहे हैं। क्या पारुल, इस तरह से ये बातें कहना सही है? लोग जो कह रहे हैं क्या ये सही हो सकता है?
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल सही नहीं है। देखिए, सरकार जो है वो पूरी तरह से इस पर ध्यान दे रही है। वैक्सीनेशन का काम जो है वो शुरू हो चुका है और कई लाख लोगों को वैक्सीन वैक्सीन जो है वो लग चुकी है।
हम्म।
पहले देखिए चरण में फ्रंटलाइन वर्कर्स को वैक्सीन लगेगी, उसके बाद 50 साल से ज़्यादा के उम्र के जो लोग हैं उनको वैक्सीन लगेगी और उसके बाद तीसरे चरण में आम जनता यानी कि जो 50 साल से कम उम्र के लोग हैं उनको वैक्सीन लगेगी। तो ऐसा नहीं है कि सरकार इस पर ध्यान नहीं दे रही। ये बात सही है कि मुद्दे बहुत आ गए हैं, लेकिन हमें ये भी ध्यान रखना है, हमें बिल्कुल सतर्क रहना है कि हमें कोरोना को नहीं भूलना है, क्योंकि कोरोना अब भी हमारे बीच में है और कभी भी किसी को भी कोरोना हो सकता है।
बिल्कुल, क्योंकि अब तो तब बरसात का मौसम था, क्योंकि बरसात के मौसम में कई और तरह के वायरस होते हैं जो हमें पकड़ लेते हैं, हमारे शरीर को पकड़ लेते हैं। तो ऐसे में हम उन लक्षणों को नहीं पता कर पा रहे थे जो कोरोना के लक्षण थे। हमें लग रहा था कि कोरोना ही है या फिर दूसरा वायरल हो सकता है, वायरस हो सकता है। लेकिन अभी मौसम जो है वो अब खुशनुमा बना हुआ है, ना तो इतनी ठंड है ना ही इतनी गर्मी है, अब लक्षण का पता नहीं चल पा रहा है।
बिल्कुल काजोल, लेकिन बिल्कुल लक्षण की आप बात करें, मैं एक बात और जोड़ना चाहूंगी यहाँ पे कि लोग जो हैं वो लापरवाह इसलिए भी हो रहे हैं, अगर हल्का खांसी बुखार भी किसी को है, खांसी जुकाम भी है तो कोई टेस्ट नहीं करवाता।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
यही वजह है कि कोरोना के केस में कमी देखने को मिल रही है। ये अच्छी बात है कि कोरोना के केस कम हो रहे हैं, लेकिन आपको टेस्ट कराना बहुत जरूरी है। अगर आपको हल्का खांसी बुखार या जुकाम है तो आप बचे नहीं, आप टेस्ट कराने जरूर जाएं, क्योंकि ये पता नहीं, आप समझेंगे कि आपको कोरोना नहीं है, लेकिन आपके आसपास जो लोग हैं, आपके घर में या आपके ऑफिस में, जहां भी आप काम करने जाते हैं, बाहर जाते हैं, वहां जो लोग हैं वो उससे संक्रमित हो सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल, और बेंगलुरु इसका अच्छा उदाहरण है, उसे समझ लेना चाहिए।
तो बिल्कुल बिल्कुल
पारुल, वैक्सीन का आप जिक्र कर रही थी कि वैक्सीनेशन की जो प्रक्रिया है वो लगातार देश भर में जारी है और अन्य देश जो हैं वो भी वैक्सीनेशन पर लगातार काम कर रहे हैं। वैक्सीनेशन दूसरे देशों में भी चल रहा है, भारत में बड़े पैमाने पर चल रहा है और दो वैक्सीन भारत ने बनाई है, ये बहुत अच्छी बात है कि भारत आत्मनिर्भर हुआ है। लेकिन क्या लोग पारुल ये सोचकर बैठ गए हैं कि वैक्सीन आ गई है तो अब हमें कोरोना छू भी नहीं सकता है? क्योंकि अगर बात की जाए तो तमाम ऐसी खबरें आई थी, तमाम स्टडीज़ किया गया था, सर्वे किया गया था कि कोरोना वैक्सीन के बाद कई लोगों की मौत हुई है। हालांकि जब उसमें जांच पड़ताल की गई तो तमाम चीज़ें निकलकर सामने आई हैं। इस पर स्पष्ट कहना अभी थोड़ा सा मुश्किल होगा क्योंकि हम डायरेक्टली इस चीज़ को नहीं कह सकते हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर आम जनता पूछती है कि वैक्सीन ही सब कुछ है, क्या वैक्सीन से ही हम बच सकते हैं, कोरोना में छू नहीं पाएगा? ऐसे तमाम सवाल हैं, उनका जवाब देना भी जरूरी हो जाता है। पारुल।
बिल्कुल, देखिए काजोल, वैक्सीन पर हमें भरोसा करना चाहिए, लेकिन हमें ये नहीं समझना चाहिए कि वैक्सीन आ गई है तो अब हम बिल्कुल सेफ हैं और हमें लापरवाही जो है वो बरतनी चाहिए।
हम्म।
हमें अभी भी सेफ होके चलना बहुत ज़रूरी है, हमें सतर्क रहना चाहिए। देखिए वैक्सीन आई है उस पर, लेकिन हम हंड्रेड परसेंट कंप्लीट जो है श्योर नहीं हो सकते, क्योंकि आपने ठीक बोला कि ऐसे मामले, कई मामले ऐसे आए हैं कि वैक्सीन लगने के बाद उन लोगों की मौत हो गई। हालांकि अभी दो से तीन दिन पहले भी एक ऐसी खबर आई थी कि एक डॉक्टर ने वैक्सीन लगवाई थी, पहली डोज लगवाई थी और उसके बाद वो कोरोना संक्रमित हो गए थे।
हम्म। हम्म।
तो देखिए वैक्सीन आ गई है, हमें ये बिल्कुल नहीं सोचना है कि वैक्सीन आ गई है और अब हम कोरोना का डर नहीं है।
बिल्कुल, क्योंकि पारुल देखा जाए तो अभी आपने स्ट्रेन का जिक्र किया कि यूके ब्रिटेन का स्ट्रेन आया था, अब ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका का है, और आपने एक जिक्र किया कि तीन हज़ार से ज़्यादा स्ट्रेन हो सकते हैं कोरोना के।
कोरोना किसी को भी हो सकता है। बिल्कुल।
तो वैक्सीन तो बन चुकी है, हालांकि इन स्ट्रेन पर जो ब्रिटेन का स्ट्रेन आया था उस पर वो कारगर थी, लेकिन आगे कितने ऐसे स्ट्रेन आएंगे अभी कुछ कहना मुश्किल नहीं है। वैक्सीन क्या उस पर पूरी तरह से प्रभावी होगी, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। इसलिए हमें वैक्सीन तो लगवानी है, ये जरूरी है, आप वैक्सीन जरूर लगाएं, अपना टेस्ट भी जरूर करवाएं, लेकिन लापरवाही बरतना बेहद गलत बात है। क्यों पारुल?
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, लापरवाही नहीं बरतना। और काजोल, आप वैक्सीनेशन की बात कर रही हैं तो लोगों में एक मिथ हो गया, एक भ्रम हो गया है कि हम वैक्सीन नहीं लगवाएंगे, क्योंकि कई लोगों की मौत भी हुई है वैक्सीन लगवाने के बाद।
हम्म।
तो आज यूथ में ज़्यादातर ये चीज़ है कि हम वैक्सीन नहीं लगवाएंगे, या फिर जो पचास साल से ज़्यादा के उम्र के लोग हैं उनके अंदर भी ये भ्रम है कि नहीं वैक्सीन लगवा, अभी तो हम ठीक हैं अगर, लेकिन वैक्सीन लगवाई हमने तो हो सकता है कि हमारी मौत हो जाए या हमें कुछ हो और बीमारी हो जाए।
हम्म।
तो देखिए ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि पूरी बाकायदा पूरी तरह से अच्छे से पहले इनका ट्रायल किया गया और साइंटिस्ट ने इन पर पढ़ाई की, रिसर्च की है, उसके बाद ही इसे बाजार में लाया गया। तो ऐसा बिल्कुल ना सोचें, ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें कि वैक्सीन लगवाने से आपको कुछ हो जाएगा। हो सकता है कि जिन लोगों की वैक्सीन लगवाने से मौत हुई है उन्हें पहले से कोई बीमारी हो या कुछ और रिएक्शन उनकी बॉडी में हुआ हो।
बिल्कुल, और ऐसी चीजें निकल कर सामने आई थी। मैंने अभी जिक्र किया था पारुल कि ऐसे बाद में जब जांच पड़ताल की गई तो समझ में आया कि किसी को दिल का दौरा पड़ने की वजह से मौत हुई है, कोई पहले ही तमाम बीमारियों से ग्रसित था।
बिल्कुल।
देखिए पारुल, तमाम जगह पर अब कोरोना को लेकर इतनी बात नहीं हो रही है। तमाम चैनल्स में भी हम देखते हैं एक आध हेडलाइंस या फिर कोई खबर होती है, लेकिन खुलकर इस पर अभी बात नहीं हो पा रही क्योंकि तमाम मुद्दे आ गए हैं, किसान आंदोलन या फिर तमाम और मुद्दे। लेकिन NewZ World India कोरोना पर आज इसलिए बात कर रहा है क्योंकि आज हमने देखा है जिस तरह से आपने पारुल लगातार दर्शकों को बताया कि नए स्ट्रेन आए हैं, बेंगलुरु में जिस तरह से कोरोना का विस्फोट हुआ है, तो NewZ World India आप तक सारी इन्फॉर्मेशन पहुंचा रहा है और इसको लेकर आपको जागरूक भी कर रहा है क्योंकि हम भी देश के जिम्मेदार व्यक्ति हैं और NewZ World India जिम्मेदार चैनल है, तो आप लोगों तक ये चीज़ें पहुंचाना बेहद ज़रूरी है ताकि आप सजग रहें, सक्रिय रहें और लापरवाही ना बरतें, अपने आसपास लोगों को सावधान करें, उन्हें बताएं। देखिए लड़ना नहीं है लेकिन अपनी बात रखनी है पारुल, और ये ज़रूरी भी हो जाता है क्योंकि अगर हम खुद लापरवाही बरतेंगे तो सामने वाला भी बरतेगा। हम खुद जिम्मेदार हैं तो हम जिम्मेदारी का एहसास दूसरों को भी करा सकते हैं।
बिल्कुल, देखिए अपने आसपास के लोगों को इस जिम्मेदारी का एहसास कराएं कि आपको सतर्क रहना है, आपको लापरवाही नहीं बरतनी और अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं तो मास्क लगाना बिल्कुल ना भूलें। आज के अगर देखें काजोल, तो अगर लोगों को बाहर सड़क पे देखा जाए या मॉल में देखा जाए या शॉपिंग सेंटर्स पे देखा जाए तो लोग मास्क ही नहीं लगाए हुए होते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो देखिए ऐसा नहीं करना है, कोरोना हमारे बीच में अब भी है, जैसा पहले था अब भी, ऐसा नहीं है सिर्फ केस कम हुआ है, कोरोना का खतरा कम नहीं हुआ है।
हम्म।
तो अगर आप घर से बाहर कहीं भी जा रहे हैं, कहीं भी बाहर घूमने जा रहे हैं या अपने ऑफिस जा रहे हैं, तो मास्क जो है वो ज़रूर लगाएं, चाहे पब्लिक ट्रांसपोर्ट में हो, इवन मेट्रो या फिर ऑटो या पब्लिक किसी भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में हम देखें तो लोग मास्क नहीं लगाए हुए होते हैं।
बिल्कुल। किसी भी सार्वजनिक जगह पर आप जाएं तो मास्क ज़रूर लगाएं।
रेस्टोरेंट्स वगैरह में जो है, बिल्कुल बिल्कुल।
और देखिए पारुल, एक और चीज़ यहाँ मैं ऐड ऑन करना चाहूँगी कि अभी हमने देखा है कि राज्यों ने स्कूल खोले हैं, छोटे-छोटे बच्चों के भी अब स्कूल खुल गए हैं और अब बोर्ड के एग्जाम्स होने वाले हैं जल्दी 10वीं और 12वीं के।
हम्म, जी।
तो ऐसे में हर जो पेरेंट्स हैं उनसे हम ये रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि आप लोग अपने बच्चों को लेकर पूरी तरह से प्रिपेयर्ड रहें कि वो जब एग्ज़ाम देने जाएंगे तो उनको, हालांकि पूरे तरह से स्कूल प्रबंधन जो है वो तैयार रहेगा, लेकिन आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने बच्चों को पूरी तरह से तैयार करके भेजें।
बिल्कुल बिल्कुल, आप भी मास्क लगा के भेजें।
देखिए 10वीं और 12वीं के बच्चे ऐसे हैं पारुल कि वो इतने मेंटली प्रिपेयर्ड हैं कि कोरोना क्या है, किस तरह से हमें बचाव करने हैं। छोटे बच्चों को हमें समझाना पड़ेगा, लेकिन इतने मेच्योर होते हैं 10वीं और 12वीं के बच्चे कि इन चीज़ों को समझ पाएँ, लेकिन हमें घर से ही उन्हें जिम्मेदारी का एहसास कराना ज़रूरी है पारुल।
बिल्कुल बिल्कुल, अगर देखिए आपके बच्चे बोर्ड के एग्जाम देने, हालांकि बिहार में तो कल से ही 10वीं की बोर्ड, बोर्ड परीक्षा शुरू हो जाएगी, तो आपके बच्चे ऐसे में जब बाहर जाएंगे, स्कूल में एग्जाम देने जाएंगे, तो उनके, उन्हें मास्क दीजिएगा, उन्हें सैनिटाइजर दीजिएगा।
हम्म।
हालांकि स्कूल में सब चीज़ें मिलेंगी, लेकिन आप भी अपनी तरफ से सुनिश्चित कीजिएगा कि आपके बच्चे के पास जो है वो मास्क हो, सैनिटाइजर हो, ताकि उसमें किसी तरह का संक्रमण ना हो। क्योंकि काजोल, बीते दिनों जब बिहार में स्कूल खुले थे तो ऐसी खबर आई थी कि पहले ही दिन काफ़ी बच्चे और टीचर संक्रमित हो गए थे।
हम्म। बिल्कुल।
तो देखिए अभी भी कोरोना जो है वो है और उसका खतरा उतना का उतना ही हमारे बीच है।
बिल्कुल, और इसीलिए NewZ World India लगातार आपसे ये आग्रह कर रहा है कि पार्टीज करिए, शादी ब्याह करिए, लेकिन कोरोना गाइडलाइंस के तहत स्कूल आप अपने बच्चों को भेज रहे हैं, अपनी जिम्मेदारी के साथ भेजिए। हालांकि स्कूल प्रबंधन पूरी तरह से तैयार है, लेकिन आपकी जिम्मेदारी है क्योंकि आप देश के नागरिक हैं, आप प्रदेश के नागरिक हैं, अपने क्षेत्र के नागरिक हैं और एक जिम्मेदार नागरिक वही होता है जो अपने साथ साथ दूसरों की भी चिंता करता है। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए NewZ World India के साथ।